नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। रुक करेंगे छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश की कुछ बड़ी खबरों की ओर। शुरुआत करेंगे छत्तीसगढ़ से, जहां मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के घर शादी का उत्सव जारी है। मंगलवार को ही सीएम बघेल के पुत्र चैतन्य बघेल और वर वधु ख्याति वर्मा की शादी का रिसेप्शन पूरा दिन चला और इस दौरान मुख्यमंत्री भूपेश बघेल Twitter पर लगातार सक्रिय भी नजर आए और तस्वीरें पोस्ट करते रहे। इस दौरान रिसेप्शन की रंगत शाम को शानदार आतिशबाजी के साथ समाप्त हुई। रिसेप्शन में राज्यपाल अनुसुईया उइके समेत कई खास और लोग भी शामिल हुए हैं। साथ ही आपको बताते चले कि सीएम बघेल के बेटे की शादी के उत्सव में इसकी जो एक कड़ी है वो मंगलवार को पाटन में बड़ी पार्टी भी आयोजित की गई थी। साथ ही बताते चलें कि शादी का रिसेप्शन था जो मुख्यमंत्री बघेल की विधानसभा पाटन के अलावा भिलाई दुर्ग के लोगों के लिए तौर पर आयोजित किया जा गया था और इसके साथ ही सुबह से लेकर शाम तक ये रिसेप्शन चलता रहा, जिसमें स्थानीय स्तर के खास और आम लोगों के अलावा विशेष रूप से भी राज्यपाल सुश्री अनुसुईया उइके भी शामिल हुई। उन्होंने दूल्हे और दुल्हन को आशीर्वाद देकर उनके खुशहाल जीवन की कामना की और इस मौके पर मुख्यमंत्री बघेल और उनकी पत्नी मुक्तेश्वरी देवी समेत उनका परिवार मौजूद रहा। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने सोशल मीडिया में अपनी भावनाओं को साझा करते हुए लिखा कि ये मेरा पारिवारिक आयोजन था, लेकिन पाटन के मेरे विस्तृत परिवार, मेरे साथियों ने जिस उत्साह और प्रेम और गरिमा और कुशल प्रबंधन के साथ इस आयोजन के सफलतापूर्वक संपन्न होने में हाथ बटाया, मैं उनका आभार व्यक्त करूं तो उचित नहीं होगा। वहीं मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान मंगलवार को नर्मदा जयंती के अवसर पर पत्नी साधना सिंह के साथ बुधानी घाट पहुंचे, जहां उन्होंने मां नर्मदा की पूजा और अर्चना की है। इस अवसर पर सीएम ने प्रदेश के सुख और समृद्धि की कामना की। अपने संबोधन में सीएम शिवराज ने यह भी कहा कि नर्मदा जयंती के अवसर पर बुधनी में तीन दिवसीय नर्मदा जयंती महोत्सव आयोजित किया गया जाना था, लेकिन कोविड 19 को ध्यान में रखते हुए यह स्थगित करना पड़ा है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मंगलवार को नर्मदा जयंती के अवसर पर पत्नी साधना सिंह के साथ बुधनी घाट पहुंचकर वहां पूजा अर्चना की और मां नर्मदा की पूजा की है। साथ ही इस अवसर पर सीएम ने प्रदेश की सुख और समृद्धि की प्रार्थना की है और अपने संबोधन में सीएम ने कहा कि नर्मदा जयंती के अवसर पर बुधनी में तीन दिवसीय नर्मदा जयंती महोत्सव आयोजित किया जाना था, लेकिन कोरोना के चलते इसे स्थगित करना पड़ा। साथ ही उन्होंने महिलाओं को आर्थिक रूप से सशक्त बनाने के लिए स्व सहायता समूह के माध्यम से आर्थिक गतिविधियों के लिए बैंक लीकेज कराने की बात कही। उन्होंने ये भी कहा कि हर बहन की आमदनी दस हजार रुपए महीना हो, इसके लिए प्रयास किया जाएगा।
वहीं मध्य प्रदेश के रीवा में कथित तौर पर एक सत्रह वर्षीय नाबालिग आदिवासी लड़की के साथ दो नाबालिग लड़कों समेत तीन लोगों ने सामूहिक दुष्कर्म किया है। आरोपियों ने उसके चेहरे को बुरी तरह से दांत से काट दिया। तो वहीं पुलिस ने मंगलवार को बताया है कि आरोपियों ने गाँव से उसका अपहरण करने के बाद रविवार को जिला मुख्यालय से करीब 80 किलोमीटर दूर हनुमना थाना क्षेत्र के अंतर्गत घटना को अंजाम दिया है। इसके साथ ही पुलिस अधीक्षक शिव कुमार वर्मा ने बताया कि घटना की सूचना पुलिस को सोमवार को दी गई और उन्होंने कहा कि अपनी बहन के साथ मेले से ये किशोरी लौट रही थी। इस दौरान तीन आरोपियों ने इसका अपहरण कर लिया और उसे जंगल में ले गए, जहाँ तीनों ने उसके साथ दुष्कर्म किया। आरोपियों में दो नाबालिग लड़के और एक अन्य आरोपी भी शामिल है। इस दौरान पुलिस के द्वारा बताया गया है कि इन आरोपियों के साथ जो है कार्रवाई की जाएगी और आरोपियों ने पीड़िता के साथ मारपीट की और उसे दांतों से उसके चेहरे को बुरी तरह से काट दिया है। उन्होंने पीड़िता को घटना के बारे में किसी को बताने पर जान से मारने की धमकी भी दी थी। इस दौरान कहा जा रहा है कि पीड़ित रविवार देर रात को आरोपियों के चंगुल से छुड़कर अपने एक रिश्तेदार के घर पर पहुँची और उसने अपनी आप बीती सुनाई। इसके बाद सोमवार को सुबह वो अपने परिजनों के साथ हनुमना पुलिस थाना पहुँची और इस पूरे मामले को दर्ज कराया।